दोस्तों अब अपन बात करेंगे ऊष्मागतिकी के द्वितीय नियम की। ऊष्मागतिकी का द्वितीय नियम ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम की कमियों को दूर करता है। यानी ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम में एक कमी थी जिसके अंतर्गत आपसे कहा गया था कि ये ऊपर देख लीजिए रही, ये कमी में कहा गया है कि चक्रीय प्रक्रम में जो संपूर्ण ऊर्जा है वह कार्य में परिवर्तित नहीं होती है। क्यों नहीं होती है ऐसा कुछ इसमें नहीं बताया गया है। लेकिन द्वितीय नियम में केल्विन मॉक के नियम के आधार पर कहा गया है कि चक्रीय प्रक्रम में संपूर्ण ऊर्जा कार्य में परिवर्तित नहीं होती है। क्यों नहीं होती है इसकी वजह भी मैं आपको बता देता हूँ कि संपूर्ण ऊर्जा कार्य में परिवर्तित नहीं होती है। सर क्यों नहीं होती है? देखिए हमारे पास मान लो कि कोई डेल्टा क्यू, डेल्टा क्यू नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, हमारे पास कोई क्यू ऊर्जा हमको प्राप्त होती है और हमारे द्वारा उसमें कार्य किया जाता है, परंतु कहीं ना कहीं ये क्या है, क्यू वन ऊर्जा है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऊर्जा शेष रह जाएगी, यानी क्यू टू ऊर्जा शेष रह जाएगी। बाकी जो शेष ऊर्जा बचती है क्यू टू के अलावा जो ऊर्जा है वह कार्य में परिवर्तित हो जाती है, ठीक है। लेकिन सर ये क्यू टू ऊर्जा है, ये शेष क्यों बच गई, ये भी कार्य में परिवर्तित क्यों नहीं हुई? तो देखो यहाँ पर जो क्यू टू ऊर्जा है वे वह एक टी ताप पर होती है, वह टी टू ताप पर होती है, और यह जो टी टू ताप है, यह टी टू ताप अगर, यह टी टू ताप अगर ज़ीरो केल्विन हो जाए, यह टी टू ताप अगर ज़ीरो केल्विन हो जाए तो यह क्यू टू ऊर्जा भी कार्य में परिवर्तित हो जाएगी। तो जैसा कि आपको पता है कि टी टू ताप ज़ीरो केल्विन यानी ज़ीरो केल्विन ताप में बदलना असंभव है, और असंभव है तो क्यू टू ऊर्जा का कार्य में बदलना भी असंभव है। इसी कारण जो हमारे पास है संपूर्ण ऊर्जा कभी भी कार्य में परिवर्तित नहीं होती है, कुछ ना कुछ ऊर्जा शेष रह जाती है, ठीक है। ये बात यहाँ पर आपको ध्यान में रखनी है। चलिए उसके बाद अपन नेक्स्ट बात करते हैं। तो क्लॉसियस के नियम के अनुसार, क्लॉसियस के नियम के अनुसार निम्न ताप पर, निम्न ताप से उच्च ताप तक ऊष्मा का प्रवाह है तब ही संभव है जब उस पर बाह्य कार्य किया जाए। देखिए यहाँ पे मैं आपको साइड में समझा देता हूँ। यहाँ पे देखिए कि हमारे पास ये एक निकाय है, इसके अंतर्गत चलिए निकाय छोड़िए, थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा। यहाँ पे आपको पास जो तापमान है वह उच्च है, ठीक है, और यहाँ पे जो तापमान है वह निम्न है। वैसे तो आपको पता है कि तापमान का स्थानांतरण कहाँ से कहाँ होता है, उच्च ताप से निम्न ताप की ओर होता है, परंतु अगर निम्न ताप से उच्च ताप की ओर अगर तापमान का यानी ऊष्मा का स्थानांतरण करना हो, स्थानांतरण, ऊष्मा का स्थानांतरण वैसे तो उच्च ताप से निम्न ताप की ओर होता है, परंतु हमें तो निम्न ताप से उच्च ताप की ओर ऊष्मा का स्थानांतरण करना है, तो कैसे होगा? यहाँ पर अगर इस निकाय के ऊपर बाह्य कार्य किया जाए, क्या किया जाए? बाह्य कार्य, बाह्य कार्य अगर किया जाए तो यहाँ पर ऊष्मा निम्न ताप से उच्च ताप की ओर स्थानांतरित हो जाएगा। तो यही बात यहाँ पे लिखी हुई है, वो आप देख लीजिए कि निम्न ताप से उच्च ताप तक ऊष्मा का प्रवाह तभी संभव है जब उस पर बाह्य कार्य किया जाए। चलिए दोस्तों, उसके बाद अब अपना आता है, ये द्वितीय नियम भी कंप्लीट होता है। अब अपना शुरू होता है यहाँ पे कॉर्नो कॉर्नो इंजन। कॉर्नो इंजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत अच्छा टॉपिक है। उसके बाद कॉर्नो इंजन के बाद कॉर्नो पंप आता है। दोनों ही जो है, अगर आपने एक को समझ लिया ना, कॉर्नो इंजन समझ लो, कॉर्नो पंप इसका जस्ट विपरीत है और वो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। तो कॉर्नो इंजन क्या है, तो देखिए मैं आपको बताता हूँ कॉर्नो इंजन क्या है। इसके अंतर्गत एक ऐसा, यह एक ऐसा इंजन है जो कि ऊष्मा को किसमें बदलता है, ऊष्मा को कार्य में बदलता है। यह एक ऐसा इंजन है जो किसमें बदलता है, ऊष्मा को कार्य में बदलता है, ठीक है। परंतु जैसा कि आपको पता है कि ऊष्मा को कार्य में बदलेगा तो यहाँ पे कुछ ना कुछ Q2 ऊष्मा शेष रह जाएगी, ठीक है। ये भी बात आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है। तो कॉर्नो इंजन को देखिए, कॉर्नो चक्र भी समझाऊंगा, पहले कॉर्नो इंजन को समझ लीजिए। आ, हमारे पास जो कॉर्नो इंजन है वो नीचे की ओर यहाँ पे समझाया गया है। वन सेकेंड, ये देखिए कॉर्नो इंजन को यहाँ पे आपको डिटेल में समझाया गया है। तो देखिए यहाँ पे एक मिनट ऊपर चला गया, एक मिनट ऊपर है कॉर्नो इंजन, ये रहा, हाँ ये रहा कॉर्नो इंजन, ये रहा। तो देखिए कॉर्नो इंजन में आपको समझाया गया है कि एक स्रोत है और यह जो स्रोत है T1 ताप पर, यानी T1 ताप कैसा है, उच्च है। इस ताप पर, उच्च T1 ताप पर कोई स्रोत है जो कि क्या प्रदान करता है, ऊष्मा प्रदान करता है। क्या प्रदान करता है, ऊष्मा प्रदान करता है। तो एक स्रोत है T1 उच्च ताप पर, यह इंजन को क्या प्रदान कर रहा है, ऊष्मा प्रदान कर रहा है, ठीक है। यह जो ऊष्मा प्रदान की गई है यह Q1 ऊष्मा है, ठीक है। इसमें से कुछ ऊष्मा को तो इसने इंजन ने कार्य में बदल दिया, शेष बची हुई ऊष्मा को इसने सिंक में बाहर निकाल दिया, शेष बची हुई ऊष्मा को बाहर निकाल दिया, बाहर कहाँ, सिंक के अंदर निकाल दिया, ठीक है। और ये जो ऊष्मा यहाँ पे निकाली गई है यह T2 ताप पे संग्रहित है और ये जो T2 ताप है ये कैसा है, कम है, ये कम है, किसकी अपेक्षाकृत, T1 ताप की अपेक्षाकृत, ठीक है। तो यानी सिंक में जो ऊष्मा यहाँ पर बाहर निकाली जाती है वह कैसे ताप पर संग्रहित होती है, निम्न ताप पर, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पर आगे मैं आपको समझाता हूँ, एक बार यहाँ पे साइड में समझा देता हूँ कि कोई स्रोत है जिस स्रोत से हमें क्या प्राप्त हो रही है, ऊष्मा प्राप्त हो रही है। तो हमें इस स्रोत से क्या प्राप्त हो रही है, ऊष्मा। ऊष्मा कितनी प्राप्त हो रही है, Q1 ऊष्मा, ठीक है। ये Q1 ऊष्मा है किसी इंजन को प्राप्त हुई, इस इंजन ने Q1 ऊष्मा से कुछ भाग को तो कार्य में बदल दिया, किसमें बदल दिया, कार्य। कितना कार्य, डब्ल्यू वन, सॉरी डब्ल्यू कार्य में इसको बदल दिया। और कुछ शेष बची हुई ऊष्मा, देखो संपूर्ण ऊष्मा तो कार्य में बदल नहीं सकती, शेष बची हुई ऊष्मा किसमें बद किसमें चले गई, सिंक में चले गई। कहाँ चले गई, सिंक में बची हुई ऊष्मा चले गई, जो कि कितनी थी, Q2 थी। यह Q1, Q1 ऊष्मा जहाँ जिस स्रोत से आई है उस स्रोत पर जहाँ ऊष्मा संग्रहित है वहाँ ऊष्मा T1 ताप पर है, और ये T1 ताप कैसा है, उच्च है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और यहाँ पे जो सिंक में ऊष्मा निकाली गई है यह T2 ताप पर है, और ये T2 ताप कैसा है, निम्न है। और आप पूछना चाहोगे कि सर ये सिंक में निकाली गई ऊष्मा कार्य में क्यों नहीं बदलती? देखिए कार्य में बदल सकती है अगर T2 ताप कैसा हो जाए, ज़ीरो केल्विन तक हो जाए, ज़ीरो केल्विन हो जाए तो यह ऊष्मा किस में बदल जाएगी, कार्य में। और ये ज़ीरो केल्विन होना संभव नहीं है तो यह Q2 ऊष्मा कार्य में बदलना भी संभव नहीं है, ये यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। अब उसके बाद कुछ फॉर्मूला वाइज यहाँ पे बात की गई है कि देखिए यहाँ पर जो Q1 ऊष्मा यानी टोटल प्राप्त की गई ऊष्मा है वह Q2 ऊष्मा यानी निकाली गई ऊष्मा तथा कार्य किया गया, कार्य में उपयोग की गई ऊष्मा के योग के बराबर होती है, ठीक है। अगर मैं यहाँ से कार्य निकालूँ तो कार्य बराबर Q1 minus Q2 हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान रखना दक्षता की बात की जाएगी, ये ये क्या है, ईटा है। यह ईटा क्या बताता है, दक्षता बताता है। किसकी, इंजन की दक्षता। ये ईटा क्या बताता है, इंजन की, इंजन की दक्षता बताता है, इंजन की दक्षता बताता है, ठीक है। तो इंजन की जो दक्षता ईटा होती है वह बराबर होती है किया गया कार्य बटा में ऊष्मा, किया गया कार्य बटा में प्राप्त की गई ऊष्मा। प्राप्त किसके द्वारा, इंजन के द्वारा, ठीक है। इंजन द्वारा कितना कार्य किया गया है, W, और प्राप्त कितनी ऊष्मा की गई है, Q1 ऊष्मा प्राप्त की गई है, ठीक है। तो यहाँ पे जो W है वह Q1 one minus Q to हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो यहाँ पे अपन ने W का मान रख दिया Q1 minus Q two upon Q one, okay. यहाँ से अगर मैं Q1 Q two Q one Q two कर दूँ तो Q1 Q1 तो आपस में कट जाएगा तो वन आ जाएगा, और Q2 upon Q one आ जाएगा तो one minus Q two upon Q one यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो इंजन की दक्षता है वो कितनी आ जाएगी, one minus Q two upon Q one आ जाएगी। और इसी को अगर ताप में लेना चाहूँ तो ताप में ले सकते हैं, ईटा बराबर one minus T two upon T one, T two क्या है कम ताप और टी वन क्या है उच्च ताप, ठीक है। यहाँ पर बस इतनी सी बात यहाँ पर थी।
यदि तापमान ज़ीरो केल्विन हो जाए तब यहाँ पर जो ईटा है वह एक हो जाएगा, यानी सौ प्रतिशत हो जाएगा। अतः यहाँ पे यह संभव नहीं है। क्यों? अगर तापमान ज़ीरो केल्विन पे हो जाएगा तो जो दक्षता है वो एक आएगी, और दक्षता एक आएगी इसका मतलब यहाँ पे क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि क्यू टू कार्य, क्यू टू किसमें बदल जाएगा, कार्य में बदल जाएगा, और यह संभव नहीं है। यह कैसा है, असंभव, असंभव, ठीक है। वैसे असंभव नाम की कोई चीज़ नहीं होती है, कहीं ना कहीं फ्यूचर में इसका कोई ना कोई सॉल्यूशन देख लेना, देखने को मिल जाएगा। चलिए अब यहाँ पे देखिए नेक्स्ट ऊपर ही बात कर लेते हैं जो मैं छोड़ के आया था, वैसे आप समझा दिया है नीचे मैंने, ये रही। तो मैंने बात की इंजन की दक्षता की बात करेंगे। कार्नो इंजन की दक्षता कितनी होती है, तो दक्षता होती है किया गया कार्य, इंजन द्वारा किया गया कार्य शेष प्राप्त ऊष्मा। क्या प्राप्त ऊष्मा, यानी इंजन ने कितनी ऊष्मा प्राप्त की तथा इंजन ने कितना कार्य किया, इसका अनुपात क्या कहलाता है, दक्षता कहलाती है, जो कि मैंने आपको नीचे एक बार समझा दिया है, वापस यहाँ पे मैंने आपको बता दिया है। इसके नोट्स डाल दिए जाएंगे आज क्योंकि चैप्टर एंडिंग हो चुका है इसीलिए। अब एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को देखना कि एक आदर्श ऊष्मा, एक आदर्श ऊष्मा 77 डिग्री सेल्सियस ताप पर ऊष्मा को यहाँ पर वातावरण में छोड़ता है, इसकी दक्षता 30% है, यानी कोई इंजन है, आदर्श ऊष्मा, इंजन की यहाँ आदर्श ऊष्मा की बात आ गई तो यानी इंजन की यहाँ पर बात की गई है, कौन सा इंजन, कार्नो इंजन, ठीक है। इसमें जो है सतहत्तर डिग्री सेल्सियस पर ऊष्मा बाहर निकाली गई है, यानी जो हमारे पास जैसा कि मैंने आपको बताया कि क्यू टू, क्यू टू क्या है, बाहर निकाली गई ऊष्मा, बाहर निकाली गई ऊष्मा क्यू टू है, यह बाहर निकाली गई है कितने पर, सतहत्तर डिग्री सेल्सियस पर, यानी ये जो सतहत्तर डिग्री सेल्सियस है यह क्या है, टी टू ताप हमको दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद देखना यहाँ पे दक्षता यानी ईटा का मान आपको दिया हुआ है तीस प्रतिशत, ओके। और आपको पता है साथ ही साथ यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि जो हमारे पास इसे किस ताप पर ऊष्मा लेनी चाहिए, यानी किस ताप पर इसको ऊष्मा मिलेगी, किस ताप पर ये ऊष्मा प्राप्त करेगा, यानी अपने को टी वन यहाँ पर ज्ञात करके बताना है। तो आपने अभी पढ़ा, क्या पढ़ा कि जो ईटा दक्षता होती है वो बराबर होती है one minus T two upon T one, ठीक है। और ईटा की अगर बात करूँ तो तीस प्रतिशत दिया हुआ है और प्रतिशत हटाएंगे तो तीस बटा में सौ, जीरो से जीरो कट जाएगा तो यहाँ पे तीन बटा में दस आ जाएगा, ठीक है। टी टू तापमान सतहत्तर डिग्री सेल्सियस, लेकिन ये किस में होना चाहिए, केल्विन में, तो दो सौ तिहत्तर प्लस सतहत्तर कितना हो जाएगा, तीन सौ पचास, तीन सौ पचास, ये ध्यान रखना।
ठीक है, अपने पास टी टू ताप है, ईटा है और अपने को टी वन यहाँ पे निकालना है। फॉर्मूले में मान रख दो और सॉल्यूशन निकाल लो। तो T two upon T one, इस T two upon T one को अपन इधर ले जाते हैं और ईटा को अपन इधर ले आते हैं। तो T two upon T one, one minus eta हमारे पास आ जाएगा। ईटा कितना है, तीन बटा में दस, वन माइनस तीन बटा में दस, यहाँ पे जब सॉल्व करेंगे तो सात बटा में दस आ जाएगा। अब देखिए आगे, ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था तो नीचे लिखा हुआ है। अब यहाँ पे टी टू का मान रख दिया तीन सौ पचास केल्विन बटा में टी वन बराबर सात बटा में दस, ठीक है। यहाँ पे सात से पैंतीस कितने बार में गया, पाँच बार में, तो ये कितना हो गया पचास और ये हो गया दस, तो ये ये दस तो आ जाएगा इधर और ये टी वन चला जाएगा इधर, तो टी वन बराबर पाँच सौ केल्विन आ जाएगा। परंतु पाँच सौ केल्विन हमको किस, पाँच सौ केल्विन आंसर तो सही है, बट यहाँ पे ऑप्शन में सेंटीग्रेड में दिया हुआ है, ठीक है, सॉरी सेल्सियस में दिया हुआ है, तो हमें सेल्सियस में ही निकालना होगा। सेल्सियस में कैसे निकालेंगे, टी वन बराबर पाँच सौ माइनस दो सौ तिहत्तर बराबर दो सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस हमारे पास तापमान आ जाएगा, यानी केल्विन का ताप यहाँ से घटा देंगे तो सेल्सियस में हमारे पास मान आ जाएगा। तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन अपना सही है। चार ऑप्शन दिया हुआ है, टी वन ताप के लिए एक सौ सत्ताईस, दो सौ सत्ताईस, तीन सौ सत्ताईस, छः सौ तिहत्तर, तो अपना सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है। उसके बाद अपने पास आता है Carnot pump. Carnot pump Carnot engine का बिल्कुल विपरीत है। कैसे? जैसा कि आपको पता है कोई स्रोत है, स्रोत से हमको कार्नो इंजन में ऊष्मा प्राप्त हो रही थी, वो कार्य में और शेष सिंक वाली, वो सिंक में मुक्त होने वाली ऊष्मा थी, ठीक है। अब यहाँ पे कार्नो पंप में क्या हो रहा है, कार्नो पंप में विपरीत, तो यहाँ पे किस तरह ये विपरीत है जरा देखना। यहाँ पे हो क्या रहा है, यहाँ पे कार्य हो रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है, कार्य हो रहा है, कार्य से ऊष्मा प्राप्त की जा रही है। और यहाँ पे सिंक में जो शेष Q2 ऊष्मा यहाँ पे निकाली जाती थी वह Q2 ऊष्मा प्राप्त की जा रही है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास जो टोटल ऊष्मा प्राप्त हो रही है उसको स्रोत को दी जा रही है, यानी यहाँ पे बिल्कुल विपरीत काम हो रहा है। अब यहाँ पे देखना, ऊपर तो हमको क्या थी, दक्षता मिली थी, ठीक है, लेकिन यहाँ पर हमको क्या निकालनी है, कार्य गुणांक निकालना है। क्या निकालना है, कार्य गुणांक, यानी जिसे हम क्या कहते हैं, बीटा कहते हैं। और वही तापमान तो वही रहेगा, स्रोत में तो टी वन उच्च रहेगा और यहाँ पे सिंक में टी टू निम्न रहेगा, बिल्कुल सिंपल है, बस विपरीत हो रहा है। अब यहाँ पे कार्य गुणांक बीटा क्या होगा, तो कार्य गुणांक बीटा होगा Q two upon W. Q two क्या है, तो Q2 है हमारे पास सिंक से प्राप्त की गई ऊष्मा, और क्यू डब्ल्यू क्या है, तो W कार्य से प्राप्त की गई ऊष्मा। तो यहाँ पे ध्यान रखना, कार्य से, कार्य को आप किसमें लिख सकते हो, कार्य बराबर Q one minus Q two भी आप कर सकते हो, तो वही हमने किया है। बीटा बराबर Q two upon Q one minus Q two, ठीक है। अब यहाँ पे इसको हम Q one Q two Q one Q two करेंगे तो बीटा बराबर one by Q one upon Q two minus one, ऐसा हमने यहाँ पे इसको क्यू वन क्यू टू करके सॉल्व कर लिया। देखिए इसको मैं समझा देता हूँ, हो सकता है यहाँ पे आपको डाउट आया हो कि सर ये वन बाई में कैसे आ गया। तो देखना यहाँ पे वन बाई में ऐसे आया कि हमने इसको क्या किया, उल्टा कर दिया। इसको हमने यानी उल्टा करने का मतलब अगर हम इसको उल्टा करना चाहें तो इसके ऊपर एक लगा दिया, यानी मैं आपको समझाता हूँ, जैसे मान लो कि हमारे पास ए बटा में बी है, ठीक है, और हमारे पास यहाँ पे x बराबर ए बटा में बी है, ठीक है। अगर मैं इसको ऐसे कर दूँ कि x बराबर वन बाई वन बाई बी बटा में ए, तो क्या फ़र्क पड़ेगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये ए वापस से ऊपर आ जाएगा, फिर ए बटा में बी हो जाएगा। तो वही यहाँ पे किया गया है कि यहाँ पे इसको उल्टा कर दिया गया है, यानी Q two minus Q one, देखिए यहाँ पे करके दिखा देता हूँ मैं कि बीटा बराबर वन बाई, यानी इसको उल्टा कर दिया, यानी Q one minus Q two upon Q two, ठीक है, ये यहाँ पर हो गया। अब यहाँ पे Q one Q two, Q one Q two कर लेंगे तो ये हो जाएगा Q one upon Q two minus Q two upon Q two आपस में कट जाएंगे तो माइनस का वन हो जाएगा। तो वही चीज़ यहाँ पे बीटा के दो मान दिए गए हैं। अब यहाँ पे टी के फॉर्म में भी ले सकते हो कि T two upon T one minus T two, और इसमें नीचे वाले में भी आप ले सकते हो, ये थोड़ा सा एक मिनट, ठीक है, नीचे वाले के फॉर्म में भी आप इसे यहाँ पे ले सकते हो। नीचे वाले के फॉर्म में भी आप कैसे ले सकते हो देखना, बीटा बराबर one by T one upon T two minus one. तो ये कुछ चार फॉर्मूले हैं, वो आपको यहाँ पे ध्यान में रखने हैं। अब एक रिलेशन बताना चाह रहा हूँ, बीटा और ईटा के बीच में एक रिलेशन होता है, वो यहाँ पे बताना चाह रहा हूँ। तो वो रिलेशन क्या है देखना, बीटा बराबर one minus eta upon eta. अगर मान लीजिए आपको यहाँ पर ईटा का मान दिया और बीटा का मान पूछा जाए तो क्या कर दोगे, one minus eta upon eta. अगर यहाँ पे बीटा का मान दिया गया है और ईटा का मान आपसे पूछा गया है तो भी आप इसी फॉर्मूले को लगा के सॉल्व कर सकते हो। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। उसके बाद मैं बात करूँगा एंट्रोपी की। तो एंट्रोपी जो होती है वह डेल्टा एस बराबर ऊष्मा अपॉन तापमान होती है, यानी अवशोषित की गई ऊष्मा अपॉन तापमान होता है, ठीक है। ये एंट्रोपी का मान होता है, बस इतना ही ध्यान रखना है एंट्रोपी में। अगर मैं एंट्रोपी रुद्धोष्म प्रक्रम की बात करूं तो रुद्धोष्म प्रक्रम में ऊष्मा डेल्टा क्यू का मान कितना होता है, शून्य होता है। अगर डेल्टा क्यू का मान शून्य है तो एंट्रोपी क्या हो जाएगा, जीरो बटा में टी, यानी जीरो, यानी एंट्रोपी यहाँ पे जो डेल्टा एस है वो क्या रहेगी, शून्य रहेगी, ठीक है। तो यानी एस यहाँ पे क्या रहेगा, नियत। ध्यान रखना रुद्धोष्म प्रक्रम के लिए एंट्रोपी एस कैसा रहेगा, नियत रहेगा, ठीक है। अब मैंने आपको ऊपर कुछ जो है बातें आपको बताई थी, क्या सी पी सी वी की, एक बार मैं यहाँ पे वापस बता देता हूँ, क्लियर कर देता हूँ कि सी पी बटा में सी पी बटा में सी वी बराबर क्या होता है, तो गामा होता है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ C P minus, sorry one second, गामा होता है, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कि C P minus C V बराबर क्या होता है तो आर होता है, ठीक है। यहाँ पे आर और गामा की बात कर लेते हैं। आर और गामा के कुछ मान होते हैं, सी पी सी वी के कुछ मान होते हैं, उन मानों की यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो ध्यान रखना कि यहाँ पर अगर एकाणुक परमाणु लिया गया है, एकल परमाणु लिया गया है, तो एकल परमाणु के लिए सी वी का मान थ्री आर बाई टू होता है, सी पी का मान फाइव आर बाई टू होता है, गामा का मान फाइव बाई थ्री होता है। वो क्वेश्चन में आपको दिया होगा, उसकी टेंशन आपको नहीं लेनी, ठीक है। द्विपरमाणु का अगर आपको दिया हुआ है तो द्विपरमाणु में जो सी वी का मान होता है वह सिक्स आर बाई टू होता है। One second, five R sorry five I five R by two होता है। ये फाइव ध्यान रखना, ये गलत लिखा हो, गलती से गलत लिखा गया होगा, ये फाइव आर बाई टू है, ठीक है। यहाँ पे seven R by two C P का मान होता है और सेवन बाई फाइव यहाँ पे किसका मान होता है, गामा का मान होता है। उसी तरह आरेखित त्रिपरमाणु के लिए अगर मैं सी सी वी का मान को बात करूँ तो सी वी का मान थ्री आर होगा, यहाँ पे सी पी का मान फोर आर होगा और गामा का मान फोर बाई यहाँ पर थ्री होगा। अगर आपको ये मान सीधे ध्यान होंगे और कोई भी क्वेश्चन अगर आपको सॉल्व करना होगा, सीधा आप यहाँ पे मान रख दोगे और क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व कर लोगे और आंसर यहाँ पे निकाल लोगे। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। देखिए अगर मान लीजिए कोई भी डाउट अगर आपको आता है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पे nine double zero one two nine nine three five eight, इस नंबर पर आप मुझे मैसेज कर दीजिए, मैं आपको डाउट के क्लियर कर दूंगा। Nine double zero one two nine nine three five eight इस नंबर पे आप मुझे मैसेज कर दीजिए, मैं आपके डाउट को क्लियर कर दूंगा, ठीक है। रेखीय त्रिअणुक की बात करें तो सेवन आर बाई टू यहाँ पे होगा सी वी का मान, नाइन आर बाई टू यहाँ पे होगा सी पी का मान और गामा का मान नाइन बाई सेवन होगा। तो इस तरह हमारे पास ये क्लियर होता है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह आज के इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं और अपना ऊष्मागतिकी वाला चैप्टर समाप्त होता है। अगर लास्ट वाले वीडियो में कुछ भी प्रॉब्लम हो तो नंबर मैंने बता दिए हैं, उस पर आप व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हो डाउट, मैं आपके डाउट को ज़रूर क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद जय भारत, मिलते हैं आपसे नए चैप्टर के साथ। इसके एमसीक्यूज़ आपको करवा दिए जाएंगे, बट अभी नया चैप्टर शुरू करेंगे, एग्जाम पास में है तो एक बार फटाफट सिलेबस कर लेते हैं, फिर एमसीक्यूज़ ही करने का काम अपना रहेगा। जय हिंद जय।